यो व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आपका फिर से एक और वीडियो के अंदर। उम्मीद करता हूं सब मेरे भाई ठीक होंगे। तो यार इस वाली वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि आपको ग्राफिक सेटिंग के अंदर New State Mobile में Graphic API की ऑप्शन देखने को मिलती है। तो कौन सा Graphic API आपको यूज़ करना चाहिए अपने डिवाइस के अनुसार, वो हम पूरा इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं, ठीक है। तो video like kind of useful होने वाली है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, और फर्स्ट टाइम चैनल पर आया तो ऐसी वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए अपन टाइम नहीं वेस्ट करते, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो भाई लोग, रिसेंटली Android Developer की तरफ से एक वीडियो डाली गई इनके ऑफिशियल चैनल पर। तो इस वीडियो के अंदर इन्होंने बताया कि Open GL and Vulkan के अंदर क्या डिफरेंस है। तो अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो काफ़ी अच्छी मेरे को इन्फॉर्मेशन मिली इस वीडियो से, जो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में। बात करते हैं पहले भाई Graphic API क्या होता है। भाई ये होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, ठीक है। जो भी आप ऐप यूज़ कर रहे हो या फिर कोई गेम खेल रहे हो, ठीक है, तो इसी प्रोग्राम के माध्यम से जो भी ग्राफिक रेंडर हो रहे हैं आपकी स्क्रीन पर, उसे बोलते हैं Graphic API. तो Graphic API के अंदर फिलहाल दो तरह के प्रोग्राम आपको देखने को मिलते हैं, एक तो है Open GL, दूसरा है Vulkan, स्पेशल एंड्रॉयड के लिए। तो स्टार्टिंग से बात करते हैं यार, देखो पहले बात करते हैं कि कौन सा Graphic API लेटेस्ट है और कौन सा Graphic API पुराना है। तो यहाँ पर आप चेकआउट करो भाई रिलीजिंग डेट, जो लास्ट अपडेट आई थी Open GL के अंदर वो आई थी 2017 के अंदर। उसके बाद Open GL के अंदर कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिली। और जो रिसेंटली अपडेट आई है Vulkan के अंदर वो आई थी 2021 के अंदर। तो इससे ये पता चल चुका है कि Graphic API के अंदर जो Vulkan है वो न्यू Graphic API है और Open GL पुराना Graphic API है। और साथ ही यहाँ पर आप Open GL के सभी पुराने वर्जन चेकआउट कर सकते जो अब तक आ चुके हैं। पहले आया था 1.1, फिर आया था 2.0, फिर 3.0, फिर 3.1, फिर 3.2, ठीक है, जो लेटेस्ट आया था। और साथ ही बात करते हैं Vulkan के बारे में, तो भाई जैसे Open GL के अंदर 3.2 का भाई अपडेट आया, उसके बाद भाई यहाँ पर एंड्रॉयड 7 1.0.3 का अपडेट आपको देखने को मिला Vulkan के अंदर। फिर एंड्रॉयड 9 के साथ आपको Vulkan 1.1 देखने को मिला। फिर एंड्रॉयड 13 के अंदर आपको 1.3 Vulkan अभी देखने को मिल रहा है। और साथ ही यहाँ पर Android Developer की तरफ से भाई इन्होंने अनाउंस कर दिया है कि फ्यूचर के अंदर आपको Open GL Graphic API के अंदर कोई भी नई अपडेट देखने को नहीं मिलने वाली। जो भी अपडेट आ चुकी है 3.2 की वही रहेगी, बट फ्यूचर में आपको जो भी Graphic API के अंदर अपडेट देखने को मिलेगी वो सिर्फ Vulkan के अंदर ही देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं दोनों Graphic API के अंदर क्या डिफरेंस है। पहले बात करते हैं Open GL के बारे में। देखो Open GL पहले तो पुराना Graphic API है, दूसरी बात Open GL आपके डिवाइस का CPU ज़्यादा यूज़ करता है, ठीक है। और तीसरी बात भाई देखो, जो भी 32 बिट के डिवाइस होंगे मोस्टली उनके अंदर आपको Open GL ही देखने को मिलता है। और तीसरी बात, जो भी आप गेम खेलोगे, जो गेम सपोर्ट करती है भाई Open GL coding को, भाई उस गेम के ग्राफिक सिंपल होंगे। अब बात करते हैं Vulkan के बारे में। देखो Vulkan new latest graphic API है और ये भाई Graphic API आपके डिवाइस का CPU भाई कम यूज़ करता है, और आपको अच्छे रियल टाइम थ्री graphic देखने को मिलते हैं। तो ये तो नॉर्मल बात है यार, अगर आपके डिवाइस के अंदर आपका Graphic API आपके डिवाइस का सीपीयू कम यूज़ करता है तो थ्रोटलिंग कम देखने को मिलेगी, आपका डिवाइस कम हीट होगा और ज़्यादा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है लगभग। अब बात करते हैं एज एग्जाम्पल के बारे में, ठीक है। देखो Pubg Mobile और BGMI, इन दोनों के अंदर as a default open GL graphic API use होता है। बट अगर बात करूं यहां पर New State Mobile के बारे में तो New State Mobile आपको पता है लेटेस्ट गेम है और इसके अंदर आपको दोनों Graphic API देखने को मिलते हैं, Open GL and Vulkan. तो आप अपने अनुसार जो भी आपका जैसा डिवाइस है उस हिसाब से गाइज आप Graphic API चूज़ करके गेम को एंजॉय कर सकते हो। बात करते हैं अभी मिनिमम रिक्वायरमेंट के बारे में Vulkan को रन करने के लिए, तो आपके पास कम से कम चार जी बी रैम का डिवाइस होना चाहिए। अगर आपके डिवाइस में डायमेंसिटी का प्रोसेसर है तो भाई माली जी सेवेंटी वन होना चाहिए, या फिर ज़्यादा हो तो अच्छी बात है। और अगर आपके पास स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर वाला फ़ोन है तो भाई उसके अंदर एंड्रीनो 540 से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है जो Android Developer की तरफ से अनाउंस की गई है। तो यहाँ तक मैंने आपको पूरा बता दिया भाई कौन सा Graphic API लेटेस्ट है, क्या डिफरेंस है, ठीक है। अब बात करते हैं कि भाई आप अपने डिवाइस में कैसे चेकआउट कर सकते हो कि आपके डिवाइस में कौन सा Vulkan सपोर्ट करता है। तो सिंपली आपने ये वाली ऐप डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। तो ऐप को ओपन करने के बाद आपने जाना SOC के अंदर, तो नीचे देखो यहाँ पर Open GL E S three point two मेरा डिवाइस सपोर्ट करता है और नीचे देखो Vulkan 1.1। तो इस तरह आप चेकआउट कर सकते हो आपके डिवाइस के अंदर कौन सा Graphic API सपोर्ट करता है। तो साथ ही यहाँ पर आप साइड बाय साइड दोनों के Graphic API चेकआउट कर सकते हो। एक तरफ है Vulkan, दूसरा Open GL। दोनों के अंदर जो ग्राफिक क्वालिटी मेरे को सेम ही लग रही है, कुछ खास अंतर मेरे को देखने को नहीं मिल रहा है। बाकी यहाँ पर आप एक बार चेकआउट कर लो ग्राफिक सेटिंग के अंदर, मैंने दोनों के अंदर अलग अलग API सेलेक्ट किया हुआ है। एक तरफ है Vulkan और दूसरी तरफ है Open GL, ठीक है। तो दोनों Graphic API के अंदर ग्राफिक क्वालिटी मेरे को सेम लग रही है, जो भी पत्थर, घास, tree equal time same time पर रेंडर हो रहा है। बट दोनों Graphic API के अंदर जो कोडिंग यूज़ होती है वो अलग अलग यूज़ होती है। तो ये सब जानने के बाद अब हम फाइनली बात करते हैं कि भाई हमें कौन सा Graphic API यूज़ करना चाहिए New State Mobile के अंदर ताकि हमारी गेम अच्छी चले, लैग वैग कम हो। तो इसको जानने के भाई दो रास्ते हैं, एक तो सिंपल रास्ता, एक है टेढ़ा रास्ता, ठीक है। तो पहले बात करते हैं सिंपल रास्ते के बारे में। तो अगर आपके डिवाइस में एंड्रॉयड 12 चल रहा है, एंड्रॉयड 12 चल रहा है, या फिर एंड्रॉयड 12 के ऊपर का वर्जन चल रहा है आपके डिवाइस में, तो आप बिंदास Vulkan यूज़ करो भाई, अच्छा चलेगा। बट अगर आपके डिवाइस में एंड्रॉयड 12 के नीचे का वर्जन है, एंड्रॉयड 11 है, 10 है, तो भाई आप Open GL ही यूज़ करो, वो बेहतर रहेगा आपके डिवाइस के लिए। अब बात करते हैं टेढ़े रास्ते के बारे में। तो इसको मैं टेढ़ा रास्ता इसलिए बोल रहा हूँ कि आपने अपने डिवाइस के अंदर एक एक्सपेरिमेंट करना है, ठीक है। आपने खुद जानना है कि भाई कौन सा Graphic API ऑप्टिमाइज है आपके डिवाइस में। तो उसके लिए आपने क्या करना है, पहले तो भाई Vulkan सेलेक्ट करके गेम के ग्राफिक सेटिंग में तो गेम को रीस्टार्ट कर लेना है। तो एक मैच खेलना है आपने, तो जो भी वो आपने मैच खेलना है आपने हॉट ड्रॉप करना है, ठीक है, और खुला रश करना है, मतलब पूरा खुल के रश करना है, और देखो कि आपके डिवाइस में भाई कितने और कैसे FPS मिल रहे हैं, ठीक है।
उसके बाद फिर आपने क्या करना है, फिर आपने Open GL सेलेक्ट करना है और फिर से गेम को रीस्टार्ट कर देना है। फिर सेम आपने करना है, ठीक है, वही वहीं पर लैंड होना है, वहीं पर हॉट ड्रॉप करना है और खुला रश करना है। उसके बाद नोटिस करो भाई कितने एफपीएस आ रहे हैं, कितने एफपीएस ड्रॉप हो रहे हैं। तो उसके बाद आपको एक आइडिया हो जाएगा कि भाई कौन सा Graphic API ऑप्टिमाइज है मेरे डिवाइस में, क्योंकि ये वाला जो तरीका मैं यूज़ करता था अपने Realme 6 डिवाइस में, तो मोस्टली मेरा डिवाइस जो Realme 6 है मिड रेंज का डिवाइस है, तो अगर मैं उसमें Open GL यूज़ करता था वो थोड़ा सा लैग होता था, बट जैसे उसके अंदर Vulkan मैंने यूज़ किया तो मस्त चल रहा था, ठीक है। तो ये मैंने खुद टेस्ट किया था अपने डिवाइस के, तो आपको मैं यही रेकमेंड करूँगा कि आपने अगर जानना है भाई कौन सा Graphic API ऑप्टिमाइज आपके डिवाइस में, तो आप इस तरीके को यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, जैसे आपने ग्राफिक सेटिंग के अंदर Vulkan स्विच किया है या फिर Open GL स्विच किया है, तो भाई गेम को रीस्टार्ट करना ही पड़ेगा, तभी गाइज आपका Graphic API अप्लाई होगा। तो भाई लोग यहाँ पर मैंने आपके लिए पूरा एक्सप्लेन कर दिया भाई दोनों Graphic API के अंदर क्या अंतर है, कौन सा Graphic API न्यू है, कौन सा पुराना है, दोनों में क्या डिफरेंस है, कौन सा आप अप्लाई कर सकते हो, कैसे आपने सेलेक्ट करना भाई, कौन सा Graphic API ऑप्टिमाइज है आपके डिवाइस में, कैसे टेस्ट करना है, पूरा आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। अगर आपको वीडियो जरा भी यूजफुल लगी, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, और ऐसी वीडियो देखने आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। फिलहाल ये वीडियो के अंदर यही था, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर गाइस।